दोस्तों स्वागत है आपका द EXAM PORTAL में। कैसी चल रही है आपकी तैयारी? तो ये वीडियो भी है जो बिहार कॉन्स्टेबल से रिलेटेड है। देखिए ये जो इतनी बड़ी भर्ती है इससे काफ़ी युवाओं को उम्मीद है जो लोग बिहार में जॉब लेना चाहते हैं उनके लिए एक बहुत ही हेवी अपॉर्चुनिटी है जिसको आप अवेल करेंगे तो आपके लिए बहुत ही बेहतर होगा। वहाँ सरकारी नौकरी और साथ में बिहार में जॉब करना एक रेयर कॉम्बिनेशन है। हालांकि जो मेरे ग्रुप में और जो मेरे यूट्यूब चैनल पे जुड़े हुए मोस्टली उसमें से सब इंस्पेक्टर दरोगा के स्टूडेंट हैं, लेकिन ये एक रास्ता हो सकता है सब इंस्पेक्टर बनने का। मैं आपको बताऊंगा, एक वीडियो इसके बारे में स्पेशली बनाऊंगा इस चीज़ को समझने के लिए, लेकिन इस पे मोटा-मोटा ही बात करेंगे। और मैंने जो एक पहला वीडियो बनाया था इससे पहले कि फॉर्म भरने से लेके मैं लेने में जो गलतियां करनी है आपको नहीं करना है, उसी से रिलेटेड बहुत सारे कमेंट्स आए थे जिसको मैंने लिया है। मेनली <laughs> कुछ कुछ अच्छे कमेंट्स हैं, एग्ज़ाम से रिलेटेड हैं। देखिए क्या करना है कि फॉर्म को सबसे ज़्यादा सेफली भरिए। मैं उस वीडियो में भी कह रहा हूँ, इसमें भी कह रहा हूँ, आगे भी कहता रहूँगा, क्योंकि इसमें जो बच्चे होते हैं या जो लोग हैं बहुत ज़्यादा, या तो कुछ लोग ग्रेजुएट हैं या कुछ नहीं भी हैं, जो नहीं हैं वो थोड़ा सा फॉर्म के नेचर को या मतलब भरने में को समझ नहीं पाते और गलतियाँ करते हैं। ठीक है, इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। दूसरा पूछ रहे थे कि एग्ज़ाम कब होगा। अब पिछली बार जब एग्ज़ाम हुआ था तो उसके लिए उन्होंने चार महीने का समय दिया था। उस समय कोई चुनाव वगैरह भी नहीं था ऐसे ऑलमोस्ट, मतलब इस चुनाव को हम लोग इस चीज़ से जोड़ देते हैं कि मतलब एक, एक प्रायोरिटी सेट हो जाती है सरकार की कि हम लोग ऐसा कर रहे हैं तो हमें इसका रिजल्ट मिलेगा। तो अब तो आने वाले समय में चुनाव वगैरह भी दिखने को है, तो इस हिसाब से यदि हम चार महीने, वैसे भी अक्टूबर में मुझे लगता है कि एग्ज़ाम किसी भी हाल में होगा, दस अक्टूबर से लेके आगे नवंबर में भी जा सकता है, बट दस से बीस, पच्चीस, अट्ठाईस, उनतीस, पैंतीस, छत्तीस, लेकिन अक्टूबर में ही एग्ज़ाम होगा। ठीक है, तो आप इसको मान के चलिए कि आपके पास आज से लेके चार महीने का समय है, आपके पास बस दो ही काम है। यदि आप जॉब लेना चाह रहे हैं तो एक दौड़िए और एक पढ़िए। पढ़ने में बहुत ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है आप लोगों को, बस इसमें रटना है, इसमें कॉन्सेप्ट की बिल्कुल भी जरूरत नहीं फिलहाल तो आप है ना। ठीक है, अब बुक लिस्ट के बारे में मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा, लेकिन इतना याद रखिए कि दो तीन बुक है जिसको आप अगर रट लेते हैं, जिस पे कमांड कर लेते हैं, तीन बुक का मैं नाम बताऊंगा। एक तो सबसे पहले लूसेंट, ऑब्जेक्टिव, सब्जेक्टिव दोनों को एक सेगमेंट में लेके चलिए। लूसेंट सब्जेक्टिव पढ़ते हैं तो आपको लूसेंट ऑब्जेक्टिव भी पढ़ना चाहिए इसमें, क्योंकि प्रश्न इसमें डायरेक्ट डायरेक्ट हिट होते हैं। एक चीज़ हो गई पहली। और दूसरा, इसमें स्पीडी को भी आप इंक्लूड कर सकते हैं, आपके पास समय है तो इसको पढ़ना चाहिए, क्योंकि बिहार कॉन्स्टेबल में ऐसे प्रश्न होते हैं जो रेलवे के एग्जाम से, मतलब ऐसे इतर कुछ प्रश्न इसको हम लोग फालतू भी कह सकते हैं और इसको आम सामान्य भाषा में मिसलेनियस कहा जाता है। तो मिसलेनियस प्रश्न है तो आप स्पीडी यदि पढ़ सकते हैं दस दिन, पच्चीस, दस बीस दिन के अंदर, तो उसको भी अपने बुक लिस्ट में शामिल कीजिए। और एक है दृष्टि की साइंस। साइंस को मैं इसलिए कह रहा हूँ कि साइंस का जो नेचर है धीरे धीरे हर एग्जाम में स्टैंडर्डाइज हो, होते जा रहा है, तो दृष्टि के साइंस को आप पढ़ लेंगे। हालांकि ये थोड़ा सा लेवल टफ है, पिछले बार ट्वेल्व के लेवल से उन्होंने एग्ज़ाम कंडक्ट करा था, लेकिन इस बार लेवल कम कर दिया है, बट आप अपना लेवल हाई रखेंगे तो आपके लिए बेनिफिट होगा। इन तीन बुक्स को और हिंदी के लिए भी कुछ नहीं करना, आप लूसेंट पढ़ सकते हैं, नहीं भी पढ़ेंगे तो प्रैक्टिस सेट से काम चल जाएगा। और लूसेंट के साथ साथ और प्रैक्टिस सेट जो मार्केट में अवेलेबल हैं हम लोग भी कराएंगे, उसको आप करते हैं तो आपका रिजल्ट होने के ज़्यादा चांसेज हैं। बहुत ज़्यादा बुक नहीं पढ़ना, जो बेसिक बुक है मैं हमेशा से हर एग्जाम के लिए बताता हूँ, और कांस्टेबल में भी आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ये तो हो गया बुक लिस्ट के बारे में, अलग से बात करेंगे। एक दो तीन चीज़ें और है जिसके बारे में डिस्कशन करेंगे। जो हमारा पेड बैच है वो आ रहा है, कल से उसमें एडमिशन शुरू है, आप ले सकते हैं। देखिए हम लोग का पेड बैच हमेशा से मैं अपने पेड बैच के बारे में बहुत वीडियोज़ नहीं बनाता हूँ, लेकिन जब भी बनाता हूँ काफ़ी लोग इससे हमेशा पूछते ही रहते हैं। और हमारा जो एक मतलब एक बेसिक बात है कि हम लोग बहुत ऐसे कन्वीनियंट फ़ी में जो पटना नहीं आ सकते हैं वो लोग के लिए इससे बेहतर अपॉर्चुनिटी नहीं हो सकता। यदि आप पढ़ना चाहते हैं, दौड़ना चाहते हैं, दिमाग आपका, आपको कुछ नहीं लगाना है, हम लोग जो दे दे रहे हैं वो पढ़ लीजिए, रिजल्ट नहीं होगा यदि तो आप ये करेंगे। हमारे ग्रुप से पिछले बार सब इंस्पेक्टर स्पेशल बैच से इसमें दस दस हज़ार लोग जुड़े थे, सौ एक सौ बीस का रिजल्ट हुआ था। ये रेशियो की बात नहीं है, बात है कि यदि आप ग्रुप में जुड़ते हैं, हम लोग फ़ी ना के बराबर लेते हैं, सौ रुपये, डेढ़ सौ रुपये, एक सौ नब्बे रुपये ऐसे करके, और यदि आप पढ़ते हैं तो आपका रिजल्ट कोई नहीं रोकेगा। मेहनत आप ही को करना है, हम लोग बस गाइडलाइन करते हैं। तो हमारा बैच स्टार्ट हो रहा है दो तीन दिन में, उसका इस बार हम लोगों ने चार महीने का बैच रखा है, एकदम स्पेशल कांस्टेबल स्पेशल है। उसमें जो जो चीज़ें मैंने हम लोग बताई, लूसेंट का सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव करवाएंगे, रटवाएंगे लाइन बाय लाइन, दृष्टि और, और दृष्टि साइंस के बाद स्पीडी हमने कह दिया, दृष्टि साइंस कह दिया, लूसेंट सब्जेक्टिव, इन तीन बुक्स पे कमांड करेंगे। और प्रैक्टिस सेट जब तक एग्जाम चलेगा, मतलब आ, हम लोगों ने पचहत्तर से नब्बे प्रैक्टिस सेट विथ एक्सप्लेनेशन और पीडीएफ देने का आ, प्लान किया है, तो इस प्लान को हम लोग एग्जीक्यूट करेंगे। ग्रुप में यदि आप मेहनत करना चाहते हैं तो जुड़ सकते हैं, अदरवाइज़ हमारे ग्रुप तो ऐसे ही मतलब मोस्ट डिमांडिंग रहते हैं। मैं मतलब अपनी तारीफ नहीं कर रहा, हम लोग मेहनत करते हैं, इतना मेहनत कि नौ बजे हम लोग टेस्ट शुरू करते हैं तो नौ बज के एक मिनट नहीं होता है। यदि आप उस हिसाब से पढ़ेंगे तो आपका रिजल्ट होगा। एक ग्रुप से जुड़ना है आपको, कैसे क्या करना है तो डिस्क्रिप्शन में सारा डिटेल दिया हुआ है। The exam portal का टेलीग्राम चैनल है, बहुत सारे टेलीग्राम चैनल हैं, आप किसी में भी जुड़ सकते हैं। दो ओपन चैनल है, उसमें जुड़िए, आपको वहाँ पे सारी जानकारी लिखित रूप में आपको मिल जाएगी, आप इसको फॉलो कर सकते हैं। अदरवाइज सेल्फ स्टडी करना चाहते हैं तो थोड़ा सा टफ हो जाता है इसमें, तो आप ग्रुप बना लीजिए, क्योंकि इसमें ज़्यादा फिजिकल भी ज़रूरी होता है तो आप उतना कुछ कर नहीं पाते, तो आपको मतलब डायरेक्ट हिट टू हिट मतलब मेंटोरशिप मिलते रहता है, मतलब हम लोग बताते रहते हैं करिए करिए करिए, तो आपको ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना पड़ता है और आप दौड़ते हैं और पढ़ते हैं। इस वजह से यदि आप ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं, पटना के बाहर हैं, पटना में है, लाइब्रेरी में रह के सेल्फ स्टडी करना चाहते, सेल्फ स्टडी आप करना चाहते हैं तो आप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। एक सौ साठ रुपये का हम लोगों ने फ़ी रखा है। अगली वीडियो में बनाऊंगा कि ये जो कांस्टेबल की भर्ती है, सब इंस्पेक्टर के लिए कैसे रास्ता खोल सकते हैं, इस पर हम लोग बात करेंगे, बुक लिस्ट वगैरह की बात करेंगे। मिलते हैं वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।